सलाम अलेकुम दोस्तों एक और वीडियो में आए वैलकाम वलोफ की दोस्तों वीडियो में आपसे बात करूंगा AMU-CVT के जो कोर्सें उनके बारे में और आज की इस वीडियो में बताऊंगा आपको AMU-BA for language Chinese के बारे में यहां दोस्तों कट-off क्या रहने वाली बात करूंगा आपसे इस वीडियो के अंदर internal as well as external seat दोस्तों यहां पर केवल 20 हैं 16 सीट को आपके जेनरल है और बाकि चार्ट सीट जो हैं वो कोटे की हैं यहां दोस्तों आपको जो कोटे और बाहर मिलते हैं यहां पर आपको नहीं मिलता है दोस्तों पेपर के पहले बात कर लेते हैं पेपर दोस्तों सीवीटी में आपको देना था आप मलब जो आपको जीटी था 700 तो साड़े 500 मार्च काफ के आपका इंग्लिश तो साड़े 400 मार्च में से आपको यहां पर cut-off दोस्तों यह मैं बेट जो नंबर आई हैंने से से मैं external के बारे में अगर आप external है तो उसे जनरल है मेरे ख्याल से कट-off नहीं रहने वाली है 345-355 इससे कम दोस्तों भूल नहीं इससे कम पर आपका admission external होता हुए बहुत जादा मुश्किल नहीं हो पाएगा सब्सक्राप OBC है 338-345 तो सब्सक्राप SCST है अगें 332-340-330-340 इससे कम दोस्तों भी आपको उमीद नहीं करना चाहिए को के CBT में कट-off बहुत जादा हाई रही है पेपर जैसे मैंने बताया आपको थोड़ा हलका रहता है एम्यों के मुकाबले और जो आप आपकी अंग्रेजी आती हो इसके अंदर भी तीस सवाल बहुत मुश्किल तो नहीं आते हैं तोड़ा बच्चा पढ़की जाएगा तीस सवाल आराम से कर लेगा दोस्तों अब आपसे मैं बात करूंगा इंटरनल के बारे में हैं मेरे खाल से रहने वाली है 245 & 255 इसे कम दोस्तों बहुत ज़्यादा मुश्किल है अगर आप इंटरनल ओबी सी हैं थो अगें कटॉफ आपकी रहनेवाली है क्टू को रहना बहुत ज्यादा मुश्किल है क्यूंकि जैसा मैंने आप बताया स्यू बीटी में कट आफ जो है डियार डियार वेरी हाई लास्ट ये अगर हम देखें तो बहुत सारे बच्चे जो काफी अच्छा एटी नाइंटी भी स्कोर किया होता और जिका उनका एड्मिशन नहीं हुआ है जेनुमें अगर आप देखें कट आफ लास्टे के नाइंट आप से रेशन के बारे में इस वीडियो में इतना ही मिलूंगा आप से एक लिए वीडियो में खुदा आफिज